अफगानिस्तान में भारत द्वारा आयोजित एनएसए की बैठक में नहीं शामिल होगा पाकिस्तान। केरल में निजी बस हड़ताल आज से, किराया बढ़ाने की मांग। पश्चिम बंगाल में आज मंत्रिमंडल का विस्तार कर सकती है मुख्यमंत्री ममता बनर्जी। भोपाल में हमीदिया अस्पताल के चाइल्ड वार्ड में लगी आग, तीन बच्चों की मौत। उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर पहुंचेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ, 101 योजनाओं का करेंगे लोकार्पण। पूनम पांडे के पति सैम बॉम्बे गिरफ्तार, अस्पताल में भर्ती एक्ट्रेस ने लगाया मारपीट का आरोप। चार दिन के भारत दौरे पर आएंगे नेपाल के सेना प्रमुख general Prabhuram Sharma. Drugs case में एनसीबी की विजिलेंस टीम ने गवाह प्रभाकर सैल से 10 घंटे तक की पूछताछ। वानखेड़े के पिता ने नवाब मलिक के खिलाफ एसीपी दफ्तर में दी शिकायत, एफआईआर दर्ज करने की मांग। दिल्ली की हवा थोड़ी सुधरी, गंभीर से बेहद खराब स्थिति में आई, एक्यूआई तीन सौ बहत्तर पर। तमिलनाडु में नहीं थम रहा बारिश का कहर, बारह जिलों के स्कूलों कॉलेजों में छुट्टी घोषित। वायु प्रदूषण को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज अहम सुनवाई। दिल्ली में एक्यूआई तीन सौ इक्यासी पर, हवा अब भी बेहद खराब स्थिति में। हरसिमरत बादल की PM Modi और विदेश मंत्री को चिट्ठी, करतारपुर कॉरिडोर खोलने की मांग की। जम्मू कश्मीर को लेकर 10 नवंबर को दिल्ली में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा और गृह मंत्री अमित शाह की बैठक। नेपाल के army chief general Prabhuram Sharma Delhi के लिए रवाना, चार दिन के भारत दौरे पर रहेंगे। कोरोना अपडेट के तहत 24 घंटे में देश में दस हजार एक सौ छब्बीस नए केस आए, तीन सौ बत्तीस मरीजों की मौत हुई। शेयर बाजार में उतार चढ़ाव, सेंसेक्स चौंसठ अंक बढ़कर खुला। महाराष्ट्र के पुणे में फर्नीचर गोदाम में लगी आग, किसी के हताहत होने की खबर नहीं। मुंबई के एटॉप हिल इलाके में घर गिरा, मलबे में दबे कई लोग, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। मणिपुर के थिरुई में महसूस किए गए भूकंप के झटके, रिक्टर स्केल पर तीन दशमलव आठ रही तीव्रता। मिजोरम के सीएम की अमित शाह को चिट्ठी, रेणु शर्मा को सीएस नियुक्त करने के आदेश को संशोधित करने की मांग। कोवैक्सीन लगवाने वाले भारतीय 22 नवंबर से कर सकेंगे ऑस्ट्रेलिया की यात्रा, नहीं होना पड़ेगा क्वारंटीन। पंद्रह दिनों में तीन बार यूपी का दौरा करेंगे अमित शाह, 12 नवंबर को वाराणसी आएंगे। महाराष्ट्र में नवाब मलिक के खिलाफ शिकायत को लेकर आज शाम राज्यपाल से मिलेंगे वानखेड़े के पिता और पत्नी। एंटीलिया केस के तहत पुलिस ने बताया दोनों संदिग्ध गुजरात के थे और उनका आपराधिक रिकॉर्ड नहीं था। दिल्ली से मुंबई आई एनसीबी की टीम एजेंसी के दफ्तर पहुंची, समीर वानखेड़े भी मौजूद। ड्रग्स केस में प्रभाकर सैल ने से दूसरे दिन भी एनसीबी की विजिलेंस टीम की पूछताछ जारी।
महाराष्ट्र से आने वाले के लिए कर्नाटक ने जारी किया कोविड गाइडलाइन, एसिम्प्टोमेटिक ही आ सकेंगे कर्नाटक। लखीमपुर हिंसा में जब्त तीन हथियारों से फायरिंग की पुष्टि, जीप से मिले खोखो का मिलान बाकी। देवेंद्र फडणवीस के आरोपों पर नवाब मलिक का ट्वीट, लिखा आ रहा हूं मैं। भोपाल के हमीदिया अस्पताल हादसे को मुख्यमंत्री शिवराज ने आपराधिक लापरवाही बताया। यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ का दावा, छियासी लाख किसानों का छत्तीस हजार करोड़ कर्ज माफ हुआ। महाराष्ट्र में फडणवीस के आरोपों पर बोले नवाब मलिक के बेटे फराज, मैं कुछ गलत नहीं किया। महाराष्ट्र में एनसीबी के डीडीजी ज्ञानेश्वर सिंह ने मुंबई पुलिस कमिश्नर हेमंत नगराले से की मुलाकात। पंजाब में सीएम चन्नी और सिद्धू के बीच मीटिंग शुरू, सरकार के दो मंत्री भी बैठक में मौजूद। पश्चिम बंगाल में कोलकाता और हावड़ा नगर निगम के लिए 19 दिसंबर को वोटिंग, बीजेपी बोली फरवरी में हो चुनाव। बीजेपी को जनता की चिंता नहीं, चुनाव में हार के डर से पेट्रोल की कीमत में की थी बढ़ोतरी और अभी तुरंत कुछ दिन पहले ही उसमें कमी की गई, मायावती का बयान। बंगाल में कैबिनेट विस्तार के बाद पी रॉय को पंचायत, मानस भुइयां को उपभोक्ता मामले विभाग। उत्तर प्रदेश में मायावती का ऐलान, किसी से समझौता नहीं करेगी बीएसपी, अकेले लड़ेंगे चुनाव। कर्नाटक में 10 दिन को होगा एमएलसी चुनाव, 25 सीटों पर होगा निर्वाचन। एसकेएम की मीटिंग से पहले बोले चढ़ूनी, आंदोलन की पहली वर्षगांठ पर संसद मार्च का रखेंगे प्रस्ताव। कानपुर में जीका वायरस के बढ़ रहे मामले, सीएम योगी कल करेंगे समीक्षा बैठक।